आज हम Paneer ka Paratha बनाएंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। आज हम इसको जब बनाएंगे तो इसमें बहुत ही कम सामग्री का यूज़ करेंगे। जब ये पराठे बनके रेडी होंगे तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। आप इसे बच्चे के टिफ़िन में बना सकते हैं या नाश्ते में बनाइए, कभी भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना आज का यमी अपना Paneer ka Paratha. इसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे Paneer. मैंने यहाँ पर 100 ग्राम Paneer का यूज़ किया है। अब उसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। मैंने यहाँ पे एक medium size प्याज का यूज़ किया है। साथ ही हम डाल देंगे दो हरी कटी हुई मिर्च। मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, Aamchur Powder हाफ टेबल स्पून। साथ ही डाल देंगे इसमें हम Garam Masala हाफ टी स्पून और वन टेबल स्पून Dhaniya Powder. साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। अब इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे सारे मसाले जो हैं वो Paneer में अच्छे से मिक्स हो जाए। आप अगर इसमें से कोई भी चीज़ स्किप करना चाहते हो स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए सारे मसाले Paneer के साथ मैंने इस तरह से इसे मिक्स कर लिया है। तो हमारी स्टफिंग रेडी हो गई। अब हम लेंगे आटा, उसको रोल कर लेंगे। अब हमने जो स्टफिंग रेडी की है उसको हम इसके बीच में इस तरह से रख देंगे और साथ ही हम इसको इस तरह से साइड से इसको मोड़ते जाएंगे और बीच में इसको प्रेस कर देंगे, जिससे जो स्टफिंग अंदर हो जाए और जो किनारे हैं उसको हम अच्छे से बंद कर दें। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको बंद करके हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। बहुत ज़्यादा ज़ोर से हमें इसे प्रेस नहीं करना है। अब हम इसको अच्छे से बेल लेंगे। अगर आपका इस तरह से फट रहा है तो इसको हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसको रोल कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे पतला नहीं बेलना है। तो ये देखिए हमारी एक चपाती बन के रेडी है। तो चलिए हम इसको तवे पे डाल देते हैं। जब एक साइड हो जाएगा तो हम इसको पलट देंगे और ऊपर से हम लगा देंगे थोड़ा सा घी। घी या बटर, ऑयल आप कुछ भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर घी का यूज़ किया है। तो पलट के हम दूसरी साइड भी इस तरह से घी लगा देंगे। अब हमें पलट पलट के दोनों साइड्स के अच्छे से पराठे को पका लेना है। तो ये देखिए हमने एक पराठा रेडी कर लिया। इसी से बाकी के पराठे भी रेडी कर लेंगे। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। आप इसे चाहे चटनी के साथ खाइए या सॉस के साथ खाइए, ये पराठा बहुत ही यमी लगता है खाने में। तो ये देखिए हमारा यमी टेस्टी पराठा बनके रेडी है Paneer का। ये बहुत ही जल्दी बनके रेडी होते हैं, बहुत कम टाइम में रेडी होते हैं। तो इसके ऊपर रख देंगे थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा डाल देंगे हरा धनिया। तो आप इस यमी पराठे को घर में ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस करना ना भूलें। साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मज़ेदार रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे।